दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत के सभी राष्ट्रपति की पंजन विथ फोटो के साथ हम इस वीडियो में आपको पूरी स्क्रिप्ट से चर्चा बताएंगे कि प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, तृतीय राष्ट्रपति कौन थे, सातवें राष्ट्रपति कौन थे और चौदहवें राष्ट्रपति और वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है, प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे, प्रथम गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति कौन थे। तो मतलब इनसे इंपॉर्टेंट रिलेटेड जो क्वेश्चन है हम उनसे इंपॉर्टेंट फैक्ट के साथ वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए हम चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है हमारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो हमारा पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कब से कब थे? तो 1950 से उन्नीस सौ बासठ के रूप में। इन्हें जो है बिहार के गांधी के रूप में जाना जाता है। किन्हें? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बिहार के गांधी के रूप में जाना जाता है। और ये 1950 से उन्नीस सौ बासठ के रूप बीच ये राष्ट्रपति थे और सबसे अधिक समय तक 12 वर्ष, लगभग 12 वर्षों के लिए राष्ट्रपति बने थे। जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उस समय इन्हें कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में भी चुना गया था, इसलिए इनका लंबा कार्यकाल है। और कब से? 1950 से उन्नीस सौ बासठ के रूप में। उन्हें उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न पुरस्कार मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ बासठ में। और इनकी पुस्तकें भी हैं। इनकी पुस्तकें कौन सी है, इनसे रिलेटेड जो इनके इंपॉर्टेंट फैक्ट है विथ एक्स्ट्रा फैक्ट मैं उसको भी डिस्कस कर रहा हूं, इसलिए आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। देखिए इनकी पुस्तक है India divided Satyagraha at Champaran. कौन सी पुस्तकें हैं? India divided Satyagraha at Champaran. ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं ये काफी मायने रखते हैं। एक एक नंबर आपके लिए गेन करना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए मैंने कहा था कि वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। जितने भी मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण है। देखिए जो संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को और ग्यारह दूसरी बैठक जो है 11 दिसंबर 1946 को, तो राजेंद्र डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी सदस्य चुना गया, स्थायी अध्यक्ष चुना गया था। और 9 दिसंबर 1946 को जो पहली बैठक हुई थी तो उसमें जो है अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था डॉक्टर सच्चिदानंद को। बट जो है 11 दिसंबर जो दूसरी बैठक थी उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। हमारे दूसरे राष्ट्रपति थे, हमारे दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? तो हमारे दूसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। ये किस नंबर के थे? दूसरे नंबर के थे। और ये कब से कब थे, ये इससे पहले क्या थे, इनसे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है मैं उनकी बात करता हूं। उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच में थे। ये पहले उपराष्ट्रपति थे। इनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं मैं आपको बता दूं कि उपराष्ट्रपति थे उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच में थे। ये राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद पर सबसे अधिक समय तक रहे। कब तक रहे?
भाई पहले उपराष्ट्रपति थे, दूसरी चीज की कार्यवाहक उपराष्ट्रपति थे, और ये कहाँ के थे, ये किस किस पद पे थे, तो ये आंध्र प्रदेश राज्य से थे। दूसरी चीज ये यूनेस्को के चेयरमैन बने थे, रूस के राजदूत बने थे और उन्नीस सौ चौवन में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। कब सम्मानित किया गया? उन्नीस सौ चौवन में। किस रत्न अवार्ड से? तो भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया था। चलते हैं इनके और इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं। प्रथम उपराष्ट्रपति जिन्हें भारत रत्न सम्मानित किया गया था, प्रथम कार्यवाहक उपराष्ट्रपति ये थे। एक एक चीज आप नोट करिएगा, देखिए हर चीज लिखा नहीं पाएंगे। उन्नीस सौ पचहत्तर में धार्मिक क्षेत्र में टेम्पलटन पुरस्कार पूरा मिला था। उन्नीस सौ पचहत्तर में इन्हें कौन सा पुरस्कार मिला था? टेम्पलटन। और किस क्षेत्र में? धार्मिक के क्षेत्र में। कौन सा पुरस्कार मिला था? टेम्पलटन। देखिए कब मिला था? उन्नीस सौ पचहत्तर के। जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो बताते चलें। इनका जन्म कब हुआ था? तो पाँच सितंबर। इनके जन्म को हम किस दिवस के रूप में मनाते हैं? तो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। इनकी पुस्तक क्या है? The Hindu view of life, Dharmapada, religion, science and culture, the principal Upanishad, recovery of faith. मतलब ये जितने भी इंपॉर्टेंट बुक हैं इन्होंने लिखा था। अब चलते हैं नेक्स्ट, हमारे तीसरे नंबर के कौन से राष्ट्रपति हुए? तो हमारे तीसरे नंबर के जो राष्ट्रपति हुए डॉक्टर जाकिर हुसैन हुए। कब से कब हुए थे? तो उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच में हुए थे। और इनसे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं ये भी आपके का साथ काफी मायने रखता है। ये पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। इससे पहले जो है कोई मुस्लिम राष्ट्रपति हुआ नहीं था। और ये कब से कब थे? उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर। राष्ट्रपति पद पर मरने वाले पहले व्यक्ति थे। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि अब वो कौन से पहले व्यक्ति हैं जो अपने राष्ट्रपति पद पर पड़ने वाले पहले व्यक्ति बने? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन उन्नीस सौ तिरसठ में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के ये चांसलर थे। क्या थे? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के चांसलर थे। आइए चलते हैं अगले हम राष्ट्रपति जी के साथ। हमारे अगले राष्ट्रपति कौन थे? चौथे नंबर के राष्ट्रपति कौन थे? तो इनसे भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में हम जानते हैं। तो हमारे चौथे नंबर के राष्ट्रपति थे वीवी गिरी। कब से? देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में ये कुछ क्षण के लिए बने थे, लेकिन फिर उसके बाद चुनाव हुआ तो उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच में ये बने। तो ये प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति बने थे। तो कभी-कभी क्वेश्चन को घुमा के पूछ सकता है, कैसे कैसे पूछ सकता है और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या होता है और किस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, तो उनसे रिलेटेड मैं क्वेश्चन बात बता दूं। प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति थे, श्रीलंका में भारत के राजदूत थे। उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत रत्न पुरस्कार जो मिला था, उन्नीस सौ पचहत्तर में इन्हें प्रथम भारत रत्न पुरस्कार मिला था। दूसरी चीज, ये एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में इन्होंने विजेता मिली थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन, अगले राष्ट्रपति हैं पांचवें नंबर के एम हिदायतुल्लाह थे। एम हिदायतुल्लाह की जो है किस नंबर के थे? पांचवें नंबर। कब से? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में कुछ समय के लिए बने थे।
कुछ समय के लिए जब उनकी मृत्यु हो गई थी तब वो क्या थे, सर्वोच्च न्यायालय के एकमात्र प्रमुख जज थे जो राष्ट्रपति बने हैं। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं बता दूं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के एकमात्र प्रमुख जज जो राष्ट्रपति बने हैं वो थे डॉक्टर एम हिदायतुल्लाह। अगले हमारे राष्ट्रपति हैं फखरुद्दीन अली अहमद जी, छठे नंबर के हैं। कौन से नंबर के हैं? देखिए कहीं गलती हो तो मिस्टेक हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करिएगा। देखिए फखरुद्दीन अली अहमद जी 1974 से 1977 के बीच में राष्ट्रपति हुए थे। राष्ट्रपति के पद पर मरने वाला ये दूसरा राष्ट्रपति बने थे। ये जब राष्ट्रपति की इनके कार्यकाल में इनकी भी मृत्यु हो गई थी। और इनसे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, भारत में आंतरिक अशांति के कारण पहले और अंतिम आपातकाल घोषणा करने वाले राष्ट्रपति थे। इन्होंने <clears throat> Bharat में आंतरिक अशांति के कारण जो हुए थे आंतरिक अशांति, वो उस समय जो ये राष्ट्रपति हुए थे और उसी समय ये लास्ट राष्ट्रपति भी हुए थे जिनके समय आंतरिक अशांति फैला हुआ था। और राष्ट्रपति के पद पर मरने वाले दूसरे व्यक्ति थे। हम अगले चलते हैं अगले राष्ट्रपति की तरफ। हमारे अगले राष्ट्रपति हैं बीडी जत्ती। हमारे अगले राष्ट्रपति कौन है? बीडी जत्ती। कब से कब है? 1977। प्रथम <clears throat> sorry कार्यवाहक राष्ट्रपति ये भी थे। और अगले क्वेश्चन की तरफ नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी देखिए 1977 से 1982 के बीच में हुए थे। नीलम संजीव रेड्डी का कार्यकाल इनका भी पूरा था। ये लोकसभा के दो बार अध्यक्ष रहे, सबसे युवा राष्ट्रपति बने थे। यह आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी थे। एकमात्र राष्ट्रपति, देखिए ध्यान देना, एकमात्र राष्ट्रपति जो निर्विरोध चुने गए थे उस समय। उसके पहले निर्विरोध कोई नहीं चुना गया था। इसका रीजन था निर्विरोध चुनाव होने का, तो क्या रीजन था, मैं किसी बड़े जब लॉन्ग वीडियो बनाऊंगा, दूसरा कोई वीडियो बनाऊंगा तो उसमें मेंशन कर दूंगा। और ये लोकसभा के दो बार अध्यक्ष रहे। कौन? संजीव, नीलम संजीव रेड्डी। कब से कब थे? 1977 से 1982 के बीच में हुए थे। चलते हम अगले क्वेश्चन, हमारे अगले राष्ट्रपति की तरफ। हमारे अगले राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह जो है राष्ट्रपति बने थे। कब से कब? 1982 से 1987 में इनका कार्यकाल था। और ये किस नंबर के राष्ट्रपति थे? और ये पहले सिख राष्ट्रपति थे, पंजाब के मुख्यमंत्री भी रहे थे। और इनका कार्यकाल 1982 से 1987 में ये जो है राष्ट्रपति थे। इंदिरा गांधी की हत्या के समय भी ये राष्ट्रपति थे। और पहली बार जो पॉकेट वीटो का उपयोग करने वाले राष्ट्रपति थे यही थे डॉक्टर ज्ञानी जैल सिंह। अगले हमारे राष्ट्रपति कौन है? तो आर वेंकट रमन थे। हमारे अगले राष्ट्रपति कौन थे? तो आर वेंकट रमन थे। तो इनका कार्यकाल कब से कब था? तो उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ बानवे के बीच में हुआ था। तो ये किस नंबर के राष्ट्रपति थे और इन ये राष्ट्रपति से और पहले क्या थे? ये उपराष्ट्रपति थे। इनके समय में चार प्रधानमंत्री बदले गए थे। ये इंपॉर्टेंट ये फैक्ट इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन कौन से? Doctor Rajiv Gandhi, VP Singh, Chandrashekhar, VP Narasimha Rao. इनकी पुस्तक क्या थी? My presidential my presidential year. क्या पुस्तक थी? माई प्रेसिडेंशियल ईयर। तो इससे इंपॉर्टेंट जितने भी फैक्ट थे हमें कर कर दिए थे। यह एक अर्थशास्त्री भी थे, यह उपराष्ट्रपति भी थे। इनसे भी रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट कोई फैक्ट क्वेश्चन था मैंने बता दिया। चलते हैं अगले राष्ट्रपति की तरफ। हमारे अगले राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। कब से कब थे? उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे के बीच में हुए थे। तो डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, इनकी फोटो आप देख रहे हैं, ये यह भी उपराष्ट्रपति थे और आलिम फाजिल की उपाधि इनको मिला था। देखिए, आलिम फाजिल की उपाधि किस राष्ट्रपति को दिया गया था? तो डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को। Living legend of law award of recognition पुरस्कार से पुरस्कारित किए गए थे। हमारे नेक्स्ट राष्ट्रपति थे doctor K R Narayan. Doctor K R Narayan जो है कितने कब से कब थे? तो हमारे डॉक्टर के आर नारायण उन्नीस सौ संतानवे से 2002 के बीच में हुए थे। तो डॉक्टर के आर नारायण से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। एकमात्र आईपीएस आईएफएस अधिकारी राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है? वो कौन से राष्ट्रपति हैं जो एक जो है I F I P S I F S अधिकारी रह चुके हैं? तो इस डॉक्टर के आर नारायण वो अनुसूचित जाति के पहले राष्ट्रपति थे। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला राष्ट्रपति कौन थे? तो हमारे अगले राष्ट्रपति थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। काफी इफेक्टिव क्वेश्चन थे। ये कब से कब थे? तो 2002 से 2007 के बीच में थे। इनसे रिलेटेड जितने भी फैक्ट बनते हैं हम आपको बता दें। इनकी पहचान किस तरह से थी? तो ये मिसाइल मैन के नाम से जाने जाते थे। जन्म रामेश्वर तमिलनाडु में हुआ था, मृत्यु शिलोंग मेघालय में हुआ था। एक दीक्षांत कार्यक्रम में वो शामिल हुए थे, वहीं उनकी मृत्यु हो गई थी। पहले वैज्ञानिक और अविवाहित थे। पहले वैज्ञानिक और अविवाहित थे। उन्नीस सौ संतानवे में भारत रत्न पुरस्कार भी मिला था। इन्हें जनता की राष्ट्रपति के रूप में जाना जाता है। ये किसी पार्टी से नहीं थे। सबसे बड़ा फैक्ट, ये किसी पार्टी से नहीं थे, इसलिए इन्हें जनता के राष्ट्रपति के रूप में जाना जाता है। इनका पूरा नाम क्या था? तो इनका पूरा नाम अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम था। लक्ष्मी सहगल को हराकर राष्ट्रपति बने थे। पुस्तकें क्या थी? Wings of Fire, India 2020, a vision for the new millennium, Ignited Minds, Inspiring Thoughts, Spirits turning points at journey. देखिए एसएससी जीडी ग्रुप डी में ये क्वेश्चन काफी पूछा गया है। ग्रुप डी 2018 के जो क्वेश्चन पेपर हुए थे उस समय ये क्वेश्चन छाया हुआ था, उस समय ये क्वेश्चन बवाल मचा रहा था, हर एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन आ रहा था, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी अफेक्टेड थे और वो भी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से रिलेटेड थे, इसलिए क्वेश्चन पूछा गया था। तो उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे हमने अभी डिस्कस किया है। चलते अगले राष्ट्रपति की तरफ। हमारे अगली राष्ट्रपति कौन थी? तो हमारी अगली राष्ट्रपति थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। कब से कब थी? तो 2007 से 2012 के बीच में हुई थी। प्रथम महिला राष्ट्रपति थी, प्रथम महिला राष्ट्रपति थी, पहली बार कोई महिला राष्ट्रपति हुआ था। राजस्थान से पहली महिला राज्यपाल भी थी, राजस्थान के पहली महिला राज्यपाल भी थी। देखिए ये इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत को हराने वाली पहली राष्ट्रपति बनी थी। इन्होंने किसे हराया था? तो भैरव सिंह शेखावत को हराया था। इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या पूछा जाता है वो हमने सभी डिस्कस किया। हमारे अगले राष्ट्रपति की तरफ चलते हैं, प्रणब मुखर्जी। हमारे अगले राष्ट्रपति है प्रणब मुखर्जी। कब से कब है? 2012 से 2017 के बीच में थे। भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। किस नंबर के राष्ट्रपति थे? भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। और केंद्र में एक वित्त मंत्री भी थे, वित्त मंत्री भी थे, विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री भी रह चुके थे। किसके शासनकाल में? इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के सरकार में ये मंत्री भी थे। इनसे रिलेटेड हो गया। चलते हैं हमारे लास्ट चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर रामनाथ कोविंद जी 2017 जो वर्तमान में है। इनका जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था। ये भारत के चौदहवें राष्ट्रपति हैं। 2014 से 2017 के बीच में ये बिहार के राज्यपाल भी रह चुके हैं। और इनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने अभी डिस्कस कर दिया है। तो इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल studyganga को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करिए और अन्य मित्रों के साथ शेयर करिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो का फायदा हो सके। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका।